नमस्कार दोस्तों दोस्तों किसी ने सही कहा है कि बाप भैया बाप होता है और बेटा भैया बेटा होता है। आज इस वीडियो में आप पूरा देखने के बाद आपको भी पता चल जाएगा कि jk primaxx white cement के मुकाबले से आसमान और ज़मीन का दोस्तों अंतर है। jk primaxx apply करने से white cement और प्राइमर दोनों का काम कर जाता है। इसलिए आज इस वीडियो में आपको दिखाया जाएगा किस तरह से हमारी घर के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है और आपको दोस्तों बारीकी से स्टेप बाय स्टेप आज इस वीडियो में समझाया जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले शुरू करेंगे एमआरपी से। तो दोस्तों jk primaxx का जो प्राइस होता है, एमआरपी होता है, वो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि jk primaxx दोस्तों 10 किलो की बाल्टी में आता है और 10 किलो की बाल्टी में दोस्तों आपको दोस्तों पाउडर बेस में jk primaxx मिलेगा 5 किलो 5 किलो करके उसमें आपको पैकेट मिलेगा दोस्तों। और 10 किलो का बाजार ये दोस्तों एमआरपी है मतलब 1200 रुपया, लेकिन दोस्तों आपको 1000 रुपया में आसान से दोस्तों पेंट शॉप पर jk primaxx भैया मिल जाएगा। अगर दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि jk primaxx मिक्सिंग का रेशियो क्या है, यानी कि दोस्तों किस तरह से हमें jk primaxx को मतलब पेस्ट बना लेना है अप्लाई करने से पहले। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसे ही दोस्तों हम लोग white cement का मिक्सिंग करता है वैसे ही दोस्तों jk primaxx का मिक्सिंग बिल्कुल भी नहीं होता है। jk primaxx दोस्तों सबसे पहले 5 किलो का एक पैकेट आपको खोलना है और मेरे भाई 5 किलो की पैकेट में आपको 2.5 लीटर पानी इसमें ऐड करना है। मतलब दोस्तों 5 किलो की jk primaxx की पैकेट में आपको 2.5 लीटर ही पानी ऐड करना है। और पानी ऐड करने के बाद दोस्तों 2.5 लीटर पानी में 5 किलो jk primaxx का आपको अच्छे से पेस्ट बना लेना है। जिस तरह से दोस्तों रोटी का पेस्ट बनाया जाता है वैसे दोस्तों jk primaxx का आपको पेस्ट बना लेना है 2.5 किलो पानी देकर। और दोस्तों 10 मिनट तक आपको इस तरह से पेस्ट बना लेना है ताकि दोस्तों jk primaxx के अंदर कहीं जगह में दोस्तों दाना दाना ना रहे। और जैसे ही दोस्तों हमारा 10 मिनट ख़त्म हो जाता है, अगले दोस्तों आपको फिर से 2.5 लीटर पानी ऐड करना है। यानी कि दोस्तों कुल मिलाकर 5 किलो jk primaxx में आपको 5 लीटर ही पानी ऐड करना है। अब सवाल है क्या jk primaxx हम लोग रोलर से ब्रश से किस तरह से दोस्तों हम लोग कर सकता है। मतलब दोस्तों जैसे कि white cement रोलर से भैया नहीं होता है, वैसे ही दोस्तों jk primaxx भी रोलर से बहुत ज़्यादा आपको फिनिशिंग नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों white cement जैसे रोलर में चिपक जाता है, jk primaxx भी दोस्तों रोलर में भैया आपको चिपक जाता है। इसलिए ब्रश से ही jk primaxx apply करने का सबसे ज़्यादा बेस्ट तरीका है। अब बात करेंगे दोस्तों क्यूरिंग प्रोसेस का, क्योंकि दोस्तों मैं आपको साफ साफ बता दूं कि jk primaxx apply करने से पहले सबसे पहले आपको थोड़ा बहुत क्यूरिंग कर लेना है, हल्का फुल्का तराई कर लेना है। और jk primaxx apply हो जाने के बाद आपको पानी मारने का कोई भी ज़रूरत नहीं होता है, क्यूरिंग करने का कोई भी ज़रूरत नहीं होता है। और जब भी दोस्तों आप लोग फर्स्ट कोट का अप्लाई करेंगे, सबसे पहले जिस भी वॉल सरफेस है आपका, उस सरफेस को आपको अच्छे से क्लीन कर लेना है। क्लीन करने के बाद आपको फर्स्ट कोट शुरू करना है। और मैं आपको बता दूं कि फर्स्ट कोट आपको या तो हॉरिजॉन्टल मोड पर अप्लाई करना है या फिर वर्टिकल मोड पर अप्लाई करना है, क्योंकि दोस्तों जब आप फर्स्ट कोट हॉरिजॉन्टल मोड पर अप्लाई करेंगे तो आपको सेकेंड कोट वर्टिकल मोड पर अप्लाई करना होगा, तभी आपको अच्छा फिनिशिंग मिलेगा। और दोस्तों फर्स्ट कोट और सेकेंड कोट के बीच में आपको चार से लेकर छः घंटा स्पेस देना है, गैप देना है, क्योंकि दोस्तों चार से छः घंटा के बाद ही अच्छे से सूख जाता है jk primaxx. फिर आपको सेकेंड कोट का अप्लाई करना है और सेकेंड कोट अप्लाई सबसे ज़्यादा बेस्ट तरीका होता है दोस्तों। आज हमने फर्स्ट कोट अप्लाई कर दिया और अगले 24 आवर्स के बाद यानी कि नेक्स्ट डे अगर आप लोग jk primaxx का अप्लाई करेंगे तो सबसे ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। और jk primaxx में भैया आपको इतना ब्राइटनेस मिलेगा, अगर दोस्तों कोई दूर से आपकी वॉल की तरफ देखे तो लगेगा कि भैया इसकी डायरेक्ट इसमें पेंट हो चुका है और इसमें प्राइमर भी होता है, इसलिए प्राइमर में जितना ब्राइटनेस मिलता है दो कोट jk primaxx लगाने के बाद आपको उतना ही ब्राइटनेस देखने को मिल जाता है।
हम्म, तक है बस।
और दोस्तों कंपनी तीन साल इसका लाइफ देता है, तो मेरे हिसाब से भैया पाँच साल विदाउट पेंट के दोस्तों jk primaxx आराम से आपकी वॉल के ऊपर चिपक के रहेगा और चमकदारी भैया देते रहेगा। और दोस्तों अगर आप लोग चाहता है कि हमें वॉल पुट्टी नहीं करना है तो इस केस में भी दोस्तों आप लोग दो कोट jk primaxx लगाने के बाद आपको प्राइमर लगाने का कोई भी ज़रूरत नहीं होता है। डायरेक्ट आप, आप लोग किसी भी इमल्सन प्लास्टिक पेंट किसी भी तरह के दोस्तों पेंट कर सकता है। और दोस्तों अगर आप लोग चाहता है कि jk primaxx लगाने के बाद हम लोग वॉल पुट्टी करेंगे तो भैया वॉल पुट्टी करने के बाद आपको प्राइमर लगाने का कोई भी ज़रूरत नहीं होता है, क्योंकि दोस्तों jk primaxx एक तरह की दोस्तों white cement बेस प्राइमरी होता है। दोस्तों इस वीडियो में समझाया गया, अगर आपकी मन में कोई भी डाउट या सवाल है तो भाई उठाइए अपनी फ़ोन, हमें दोस्तों कमेंट करें, आपका हर सवाल का जवाब हम जरूर देंगे।